नमस्कार, मैं Paranjoy Guha Thakurta और आज आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं। आज चर्चा का विषय है पंजाब में जो आने वाले विधानसभा चुनाव। मेरा साथ वरिष्ठ राजनीति वैज्ञानिक जो गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय के राजनीति विज्ञान विभाग में हेड हैं, अध्यापक जगरूप सिंह सेखों जी। जगरूप जी, धन्यवाद आपका समय आपने NewsClick का दर्शक को दे रहे हैं।
शुक्रिया। शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर।
इतवार के दिन राहुल गांधी बताएंगे कि पंजाब में कांग्रेस मुख्यमंत्री का कौन उम्मीदवार है, और हम सब जानते हैं कि दो ही व्यक्ति इस वक्त जो हमारे मुख्यमंत्री है, चन्नी जी, Charanjit Singh Channi जी, और अपना सिद्धू जी, Navjot Singh Sidhu जी। इन दोनों के बीच एक नाम तो आ ही जाएगा, मगर बहुत लोग सोच रहे हैं कि एक तरह से मारामारी चल रही है कांग्रेस के अंदर, और कांग्रेस अपने पैर में कुल्हाड़ी लगा रहे, अपने जो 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 चुनाव में उनका जो जहां पे उनको पहुंचना चाहिए था वो अपने आप को कमजोर कर रहे हैं। इस विषय के ऊपर आपका क्या राय है?
बहुत शुक्रिया सर, आपने जो बहुत इंपॉर्टेंट इशू की बात की है। जैसे हम सब जानते हैं कि जब कोई व्यक्ति वोट डालने जाता है तो उसके मन में तीन आम आम बातें होती है। एक तो है कि वो पार्टी कौन सी है <clears throat> जिसको वोट डालने जा रहा है, इस पार्टी का जो बाद में जो सरकार बनेगी उसका मुखिया कौन होगा, और जो अभी आप जिसके ऊपर हम फोकस कर रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर कौन होगा, और तीसरा वो, वो जो कैंडिडेट इलेक्शन लड़ रहा होता है उसके बारे में सोचते हैं। तो जो हम पंजाब में देख रहे हैं कि आपने सिर्फ दो लोगों की बात की, दो दिन पहले एक जो कांग्रेस के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे जिनको उतार के सिद्धू साहब को प्रेसिडेंट बनाया था, श्री Sunil Jakhar जी, जो श्री बलराम जाखड़ जी के सुपुत्र हैं, उन्होंने एक, एक अजीब किस्म की स्टेटमेंट दे दिया कि भाई जब ये जो चल रहा था सारा प्रोसेस, तो मैं सबसे ज्यादा बयालीस जो एमएलए थे, 42 एमएलए थे, मैं उनकी चॉइस थी। और ये चन्नी साहब
ये ये वीडियो सेखों जी, ये वीडियो एकदम वायरल हो गया, वायरल हो गया और सब लोग कह रहे हैं देखिए सुनील जी क्या कह रहे हैं।
तो इससे तो और लगा कि ये इनका बखेरा तो बहुत ज्यादा है, जैसा हमको लगता है वैसा नहीं है। और उसके साथ में जो उन्होंने और बात कही है वो मेरे को लगता है कि इस समय में ए, वो बात कहनी पॉलिटिकली कितनी वाइज थी वो तो आने वाला समय बताएगा कि मेरे को इसलिए इग्नोर किया गया कि मैं एक पर्टिकुलर जो कम्युनिटी हूँ उसको बिलोंग करता हूँ। अब इनका जो कंपटीशन तो है, मतलब इनका जैसे बोले कि इनके दुश्मन बाहर नहीं है, इनके दुश्मन भीतर में ही बहुत ज्यादा है। तो जब हम बात करें, जब अमरिंदर सिंह को इन्होंने रिमूव किया था और चन्नी साहब को लेके आए थे, वो किसी स्ट्रेटजी के तहत लेके आए थे, वो तो पार्टी को पता होगा ज्यादा कैसे होगा। तो कांग्रेस का second time that a good beginning लगता था कि जो साढ़े चार साल का अमरिंदर सिंह का जो रजीम रहा है, जहाँ रिस्पॉन्स रहा है लोगों की तरफ, उससे हट के जो है नई बात शुरू होगी। और ये दो तीन महीने में कोई ना कोई ऐसी बात करेंगे जिसने कोई नई बिगिनिंग होगी और लोगों को वो साढ़े चार साल का जो उनका काम था या काम नहीं था वो भूल के एक नया व्यक्ति को लेके आए हैं, राजे की जगह एक रंग को लेके आए हैं और उसके साथ साथ में दलित की बात भी कही गई उसको लेके आए हैं। पर हमने देखा कि उसके बाद जो सिद्धू साहब थे उन्होंने इस चीज को डाइजेस्ट नहीं हुआ, उनको लगा नहीं, क्योंकि वो प्रेसिडेंट थे, उनको लगता था कि मेरा क्लेम होना चाहिए था। और ये लड़ाई अभी अभी चल ही रही थी और थोड़ी सेटल भी हुई थी और एक लेवल पे जाके ये लगा था कि चन्नी साहब को मान लिया गया है कि वो आने वाली इलेक्शन के बाद प्रेसिडेंट होंगे। पर जब राहुल गांधी जी पंजाब में आए हैं तो उन्होंने ये स्टेटमेंट देख के मेरे को लगा कि मेरे को लगता है हो सकता है उनकी कोई स्ट्रेटजी हो कि ये कोई बहुत वाइज पॉलिटिकल मूव नहीं थी कि उन्होंने बोल दिया कि कौन चीफ मिनिस्टर होगा। इनको ये बात तो ये है कि पहले ये इलेक्शन तो जीते, पहले जो सिक्सटी एमएलए तो जिताए, पहले खुद तो जीते।
नहीं, वो, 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 कह, वो, वो कह सकते हैं कि हाँ, चुनाव के बाद हमारे जो विधायक हैं वो चुन लेंगे कौन उनका मुख्यमंत्री बनेगा, ये भी कह सकते थे।
ये सबसे सेफ मेरे ख्याल इस समय में वही होता था। इससे ये होता था कि एक आप जिसको कहते हैं ना टुकड़ा लटका दो और देखो भाई हम कोई भी बन सकता है, तो हर एक को आप आसवंद रखना चाहते हैं ताकि जो कांग्रेस पार्टी के लोग हैं या जो लीडर हैं सारा कॉन्सेंट्रेट कर सकें। एंटी इनकम्बेंसी है और आस्ते आस्ते इनकी लड़ाई से एंटी इनकम्बेंसी और बढ़ रही है। लोग सोच रहे हैं भाई ये तो अभी इनकी आपस में नहीं बनती, जब ये कल को हो जाएंगे बन जाएंगे तो वहां तो फिर क्या करेंगे ये तो आपस में ही उलझे रहेंगे। तो कहने का भाव या
नहीं नहीं, सेखों साहब, जगरूप जी, लोग कहने कि ये बहुत महत्वपूर्ण है कि मुख्यमंत्री चन्नी जी एक जगह में दो जगह से लड़ेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत लोग सोच रहे हैं। आपका क्या सोच है?
ये सर बिल्कुल है, वो एक जर्नैल के तौर पे उनको प्रोजेक्ट किया था, उनको हो जो उनकी ट्रेडिशनल सीट है जहां से वो इंडिपेंडेंट भी जीते थे, 2007 में, उसके बाद कांग्रेस पार्टी की टिकट के ऊपर भी जीते हैं, उसके बाद वो लीडर ऑफ अपोजिशन भी रहे हैं, तीन महीने के वो मुख्यमंत्री भी रहे हैं। उन्होंने कॉन्सेंट्रेट किया। इसका मतलब यह है कहीं ना कहीं कांग्रेस की जो खाना जंगी है वो दूसरों के साथ लड़ने की बजाय ये लगता है कि एक दूसरे की टांग जो है उसको खींच रहे हैं। तो ये अभी अभी किसी से भी बात करके देख लीजिए, इनके जो कैंडिडेट्स हैं उनमें ज्यादा लोग ये कह रहे हैं कि हमको दूसरों से ज्यादा चैलेंज नहीं है, हमारे अपने लोग ही जो है वो हमारी खींच रहे हैं। तो मेरे को लगा कि दो चीजें इसमें हो सकती है। एक तो ये है कि जब चन्नी साहब को ये लेके आए थे तो ये उन्होंने किया था कि वोट पड़ जाएगी दलित के नाम पे। कभी भी पंजाब में ऐसे नहीं होता है कि किसी एक को कि जो जो कम्युनिटी है या कास्ट है इस तरीके से, हाँ उसको एडवांटेज जरूर मिल जाता है। चन्नी साहब का चीफ मिनिस्टर बनने का ये एडवांटेज था कि एक राजे को, एक जो डोमिनेंट कम्युनिटी थी या डोमिनेंट कास्ट थी उसको एक साइड में करके कांग्रेस ने एक नया एक्सपेरिमेंट किया है, एक नया व्यक्ति आया है, नया लड़का आया है, वो एडवांटेज था। अब इनका वहां इलेक्शन लड़ लेना भदौड़ में जाकर, और ये तो ये बताता है कि ए, क्योंकि ऐसे कभी हुआ नहीं है। मैं मेरे को लगता है कि जो रिसेंट जो पास्ट या
मतलब आप मेरा बात से सहमत है कि कांग्रेस अपने आप को कमजोर कर दिया बहुत।
नहीं, वो तो सर है, जब कांग्रेस का कोई ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, प्रॉब्लम ये है कि पार्लियामेंट्री निजाम में ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर पार्टी का होना चाहिए, और आप सेंटर में भी देख लीजिए वो ढोकिज्म है, स्टेटों में तो खैर कोई बात है ही नहीं है। और पंजाब में ये फर्स्ट टाइम हुआ कि इतना ज्यादा फ्रैक्शनलिज्म जरा विजिबल है, इतना ज्यादा ये इन, इनकी आपस में जो तू तू मैं मैं है, ऐसा लगता है कि इन लोगों को ये लगता है कि चीफ मिनिस्ट्री सब कुछ है, क्योंकि ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम तो नहीं है।
ठीक, अच्छा, तो ये ये आप कह रहे हैं कि एक तरह से राजनीतिक, आप एक राजनीतिक वैज्ञानिक होके आप देख रहे हैं कि ऐसा कहना चाहिए, राहुल गांधी को कहना नहीं चाहिए था कि हम बताएंगे कौन मुख्यमंत्री का उम्मीदवार होगा।
<laughs> या तो इसमें मेरे को लगता है जी अभी भी उनके लिए क्लियर कट बताना बहुत मुश्किल है। अगर वो ये चीज बताएंगे तो उससे इनको फायदा होने की बजाय मेरे को लगता है कि पंजाब में ऑलरेडी एंटी इनकम्बेंसी शुरू हो गई है। पंजाब में ऑलरेडी जो है ना वो कांग्रेस की हालत और पतली हो रही है, और इससे इनका और जो डिवीजन होगा और उससे इनका नुकसान और होगा।
अच्छा, आपने मतलब कुछ महीना पहले जब आपके साथ मैंने बात किया उस समय आपने कहा था पंजाब का राजनीति एक ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट मैच हो गया। उस समय आपने कहा कि इस बार जो संघर्ष होगा पंजाब में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच। अभी आम आदमी पार्टी ने अपना मुख्यमंत्री का जो उम्मीदवार है अपना भगवंत सिंह मान जी का नाम घोषणा कर दिया।
और आपने उस समय कहा था कि अमरिंदर सिंह का इतना पहुंच नहीं है, इतना उसका इन्फ्लुएंस नहीं है और शिरोमणि अकाली दल अभी भी कमजोर है। अभी शिरोमणि अकाली दल बहुजन समाज पार्टी के साथ भी गए हैं और भारतीय जनता पार्टी और भी कमजोर है। ये पिछले कुछ महीनों में ये राजनीतिक माहौल वही रह गया या बदल गया?
राजनीतिक माहौल में बहुत बड़े लेवल पे जो ग्राउंड लेवल पे जो है तब्दीली आई है। उसका एक कारण तो ये हो गया कि बाईपोलर जो कंटेस्ट था, जो किस समय में जो तीन धरी होता था वो बढ़ता बढ़ता पांच फाइव कॉर्नर कंटेस्ट में बदल गया। और खास करके पिछले समय में जब से ये संयुक्त समाज मोर्चा के लोगों में, खास करके इसमें पीजेंट्री है, और पीजेंट्री का जो जो अकाली दल का जो ट्रेडिशनल बेस है ज्यादातर, इवन लास्ट इलेक्शन में भी अकाली दल को पीजेंट्री से ज्यादा, रूरल एरिया से ज्यादा वोट मिली थी। उसके बाद कांग्रेस आप थी। अब वो जो है समाज मोर्चे ने अपने लोग खड़े कर दिए, और समाज मोर्चे के लोग खड़े होने से अब जो ट्रेडिशनल पार्टीज हैं इनको ये समझ नहीं आती कि किसके वोट ज्यादा काटेंगे, आपके वोट ज्यादा काटेंगे, अकाली दल के वोट ज्यादा काटेंगे, कांग्रेस के वोट ज्यादा काटेंगे। बीजेपी का तो देहात में शायद उतना ज्यादा अभी वो नहीं है, अमरिंदर सिंह का भी वो नहीं है, क्योंकि लास्ट इलेक्शन में कांग्रेस की जो विक्ट्री थी वो अर्बन उसकी सपोर्ट के बेस पर थी। कांग्रेस की विक्ट्री में है ज्यादातर जो था कि जो अर्बन एरियाज में है, खास करके मैं ये भी कह दूं कि हिंदू कम्युनिटी का जो वोट शेयर था वो कांग्रेस की तरफ बहुत ज्यादा था, क्योंकि उन्होंने अकाली दल बीजेपी को वोट नहीं डालना था और आप आपको उन्होंने वोट नहीं डाला। इस पर ये सर हो रहा है कि अभी ये सभी ग्रुप हैं, अकाली दल क्योंकि जब ये सारा चर्निंग प्रोसेस चल रहा है, आपस में लड़ाई चल रही है, और जो उनका फोकस होना चाहिए था, जो अकाली दल का पिछले दस साल में रजीम का जो अभी भी लोग लोगों के मन में वो है, वो अकाली दल में वो फोकस नहीं है। तो लड़ाई इस समय में पहले तो लगता था कांग्रेस के बीच में और आम आदमी पार्टी के बीच में है, पीछे हमको ये भी लगा भी अकाली दल भी थोड़ा थोड़ा जो है ना वो रिगेन करना उसने शुरू कर दिया, बिकॉज कि जब वो आप आपकी जो बीएसपी है, बीएसपी का वर्स्ट टू वर्स्ट सिचुएशन में भी जो सात आठ नौ दस परसेंट वोट शेयर पंजाब में रहता है, और अकाली दल का भी अठारह बीस बाईस तेईस चौबीस परसेंट वोट शेयर होता है। अगर ये जो कॉम्बिनेशन फॉर्मेडेबल जो कॉम्बिनेशन बन जाता है तो नेचुरली जो जो इनका जो पहला बना हुआ था आपका और ये जो अपना दूसरा था कांग्रेस पार्टी का, जो जिसको हम बोल रहे थे फर्स्ट टू में वो है, तो उसमें असर तो डायरेक्टली पड़ेगा। और इस असर को और ज्यादा जो डालने के लिए जो संयुक्त समाज मोर्चा है, जो अमरिंदर सिंह की जो पार्टी बीजेपी के साथ है या ढींडसा के साथ है, वो बहुत बड़ा डेंट तो नहीं डालेंगे, पर क्योंकि मल्टी कॉर्नर कंटेस्ट है, इसमें थोड़े से मार्जिन के साथ भी किसी की भी जो है वो गेम हो सकती है।
तो इसका मतलब है पिछले कुछ दो महीना में, पिछले कुछ हफ्तों में, जिस तरह से अभी वोट कौन किसका वोट काटेंगे, ये अभी हमें इसके ऊपर भविष्यवाणी करना बहुत ही मुश्किल काम हो गया। और एक समय जो हमें लगा कि एक ध्रुवीकरण हो गया, बाइपोलर हो गया, एक साइड में कांग्रेस, एक साइड में आम आदमी पार्टी, अभी पूरा माहौल बहुत जटिल हो गया और एक तरह से एक अनिश्चितता आ गया पंजाब का विधानसभा चुनाव क्या होने वाले हैं इसका नतीजा के ऊपर।
अभी तक लगता था हमको कि आपका एडवांटेज है, उसके कारण यह है कि लोग जो ट्रेडिशनल पार्टीज हैं they are totally fed up with, किसी से भी बात कर लिए देहात में जाके, <clears throat> जो ट्रेडिशनल पार्टी अकाली कांग्रेसी है, इनके बारे में वो उनको लगता है कि नहीं, अब इस बार नई, पिछली बार हमने उनको मौका नहीं दिया, इस बार हमको मौका देना चाहिए। पर उसमें जो इसकी ज्यादातर सपोर्ट बेस होना था तो वो किसान हो सकते थे, जहाँ देहात वाले लोग हो सकते थे, जहाँ अर्बन जो था दूसरा कम्युनिटीज हो सकती थी।
आप, आपने जैसे कहा पहले बार भी पंजाब का अलग-अलग जो हिस्सा है, दोआबा, मालवा, तो किस तरह से आपका लग रहा है अभी जो जो चुनाव होने वाले हैं, किस तरह से वोट अलग-अलग पार्टी का मिलने का संभावना है?
सर पिछली इलेक्शन में ये हुआ था कि आपका बिल्कुल ही जो माझा एरिया में है, आपका इसमें कोई भी मेरे ख्याल ज्यादातर कैंडिडेट की जमानतें जब्त हुई थी। दुआबा को में इसको दो सीटें मिली थी और मालवा में इसको अठारह सीट मिली थी। और अब इस टाइम इनका ये तो है कि थोड़ा ये पार्ट ऑफ इमेजिनेशन ऑफ का पीपल है, पर प्रॉब्लम जो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है आम आदमी पार्टी की, आम आदमी पार्टी एक पार्टी नहीं है। आम आदमी पार्टी एक कॉरपोरेट एजेंसी जैसा है, इसका कोई ढांचा नहीं है गांव में, इसका ब्लॉक समिति में कोई ढांचा नहीं है, डिस्ट्रिक्ट, क्योंकि वोट, वोटों को जो सपोर्ट को वोट में ट्रांसफॉर्म करने के लिए आपको एक पार्टी का स्ट्रक्चर उसमें चाहिए। तो ये होता है कि लोग उनको कहते हैं कि वोट डालनी है, पर उसके बीच में बहुत सारी और बातें लास्ट मिनट तक आती रहती है। कोई जो ट्रेडिशनल जो एस्टेब्लिश पॉलिटिकल पार्टीज है, इनका गांव में भी ग्रुप भी है, सरपंच भी है, धड़े भी है, सब कुछ। तो इसलिए सब कुछ होने के बावजूद भी कई बार उसमें फर्क रह जाता है। हाँ, ये बात जरूर है।
और, और, और आप जैसे कह रहे हैं कि एक व्यक्ति को उम्मीदवार आपने बना दिया, मुख्यमंत्री का उम्मीदवार भगवंत सिंह मान जी, इसमें कुछ खास फर्क नहीं होगा जब तक आपका जो ग्राउंड लेवल में, गांव में, पंचायत लेवल में आपका वहां पे आपका लोग आपको मदद, बूथ लेवल आपको मदद नहीं मिलेगा। और जैसे आपने कहा दोआबा इलाका, माझा एरिया में, वहां पे आप अभी भी कमजोर हैं।
इसका सर मतलब ये है कि जो पंजाब की जो ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स है, जो फाउंडेशन है पॉलिटिक्स की, वो फैक्शनल है, वो धड़ेबंदी के ऊपर आधारित है। और जब आप उस प्रॉपर वहां धड़ा नहीं बनते, आप पूरा ग्रुप नहीं बनते, ग्रुप तब बनता है कि आप ऑर्गेनाइज होते हैं, आपका एक उसमें जो है इंस्टीट्यूशनलाइज करते हैं, एटलीस्ट पार्टी का रोल उसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये डिसएडवांटेज है आम आदमी पार्टी का। तो इसीलिए पिछले साल भी लगता था इलेक्शन से पहले कि इनकी ग्राउंड स्वेलिंग है, इनका जो है, क्योंकि 2014 में इनको इनको बहुत बड़ी सपोर्ट मिल गई थी। और सतारह में जब इलेक्शन के पास, जब जब इलेक्शन के पास आए हैं तो तब तब इनका बाद में वो खिलना बिखरना शुरू हो गया। दूसरी बात यह है कि भगवंत मान की हम बात करते हैं, ठीक है, कभी भी वो ठीक है मालवा को रिप्रेजेंट करते हैं, पर क्योंकि माझा दुआबा में लीडर वो चाहिए जिसको एटलीस्ट सभी जो एरियाज के लोग हैं वो उसको वो समझे कि भाई ये सबको लीड कर सकता है, सबको आगे ले जा सकता है, ऐसे लोगों के मन में होना चाहिए ये बात जो है। तो इसलिए अभी ये तो है कि लोगों से बात करेंगे, वो बात करेंगे नहीं इस बार ना अकाली को मौका देंगे ना कांग्रेस को मौका देंगे, इस बार हम जो है नई पार्टी को मौका देंगे। पर लगता ये है कि माझा और दुआबा में अभी भी उनके लिए काफी बड़ा चैलेंज है। हाँ ठीक है, पिछले साल भी मालवा में ऐसे हुआ था, पर all depends on that sir के जो किसान है इस बार, किसान जो खास करके जो पहले कांग्रेस में, अकाली में या और लोगों में बटे हुए थे, जैसे कहते हैं यूपी में दूसरे में बटे हुए थे, अब वो किसान बन गए। अब पंजाब में भी ये चीज देखने को मिलती है कि जो अकाली थे, जो कांग्रेसी थे, थोड़ा थोड़ा वो यूनाइट होके किसानों की तरफ जो बढ़ रहे हैं।
इसीलिए आपने जो थोड़ी देर पहले जो बताया, एक समय हमने कहा था सब एक साथ है, संयुक्त किसान मोर्चा, अभी वो तो संयुक्त नहीं है, एक हिस्सा निकल गया और राजेवाल ग्रुप वहां से बोल रहे कि हम भी चुनाव लड़ेंगे, जो हमें कहेंगे कि नहीं हम चुनाव, हम राजनीति से दूर रहेंगे, हम सिर्फ किसानों का मुद्दा उठाएंगे, एमएसपी वगैरह वगैरह। अब तो उसमें भी एक भाग हो गया, इसका भी एक असर क्या पड़ेगा राजनीति के ऊपर क्या, और और ये विधानसभा चुनाव विधानसभा चुनाव के ऊपर आपका क्या सोच है?
मेरे को लगता है कि जिस तरीके से ये इन्होंने डिसाइड किया, डिवाइडेड तो है, ये आप बिल्कुल आप बजा कह रहे हैं। और इसमें जो सबसे बड़ी जथेबंदी थी बीकेयू उग्राहा वाले, वो उन्होंने विड्रॉ कर लिया। बत्तीस में बाईस आ गए, ये कोई बहुत बड़े बड़े ग्रुप नहीं है उसमें, ठीक है। राजेवाल एक नाम था क्योंकि पिछली जो सारी स्ट्रगल में थे वो बहुत प्रोमिनेंट लीडर के तौर पे उठे हैं और इन्होंने डिसाइड कर लिया। अब डिसाइड करने में इनको जो टीथिंग प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं, कैंडिडेट भी नहीं मिल रहे। इलेक्शन लड़नी तो बहुत आसान है, इलेक्शन को लॉजिकल एंड तक ले जाना, उसके लिए रिसोर्सेज चाहिए, उसके लिए ऑर्गेनाइजेशन चाहिए, उसके लिए सारा नेटवर्क चाहिए। तो ये समस्या तो है, ये इसमें ये नहीं है कि हम कह दें कि बहुत बड़ा जो उसमें मार्का लग जाएगा। हाँ ये जरूर है कि जहां जहां इंडिविजुअल कैंडिडेट्स खड़े हैं उनकी अपनी कोई ना कोई दूसरी जो वहाँ लोगों के बीच में है, जहाँ लोगों के बीच में इंथ्यूजियाज्म है। एक ही एडवांटेज जो संयुक्त किसान मोर्चा का है कि इनको गांव में पोलिंग स्टेशनों पे अपने दो चार बंदे बैठाने के लिए बंदे इनके पास है। और हमने ये देखा है कि जब पोलिंग स्टेशन के ऊपर आपके लोग बैठे हों तो फिर कोई ना कोई वोट आप ले लोगे। डिपेंड करता है कितना वोट शेयर लेता है और वोट शेयर वो कहाँ से आता है, और वही जो है वही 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 जो इम्पेक्ट करेगा, वही जो आने वाला आउटकम होगा उसको जो डिटरमिन करेगा।
चलिए, धन्यवाद, धन्यवाद अध्यापक जी, जगरूप जी, ऐसा है कि आपने बहुत सरल भाषा में लोगों को समझा दिया कि कांग्रेस अपने पैर में कुल्हाड़ी लगाया, अपने आप को कमजोर कर दिया।
शुक्रिया सर।
तो एक समय लगा था एक दो पार्टी के लड़ाई अब बहुत जटिल हो गया, वोट काट रहे हैं, दो एक दूसरे का वोट काट रहे हैं, तो एक तरह से पूरा चुनाव का जो नतीजा है एक पे अनिश्चितता आ गया। और जगरूप जी आपके पास फिर दोबारा हम आएंगे, मार्च का 10 तारीख अभी भी समय है, उससे पहले क्या स्थिति है, नई स्थिति है। मैं NewsClick का सारे दर्शक से दर्शक आपको हम धन्यवाद देना चाहते हैं। नमस्कार।